भगवान की जब कृपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारंब किया मैंने की जब जगद गुरु संकराचार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाठ सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावेगे जब लोग इसलाम को बेदर्द, मुसल्मान को बेदर्द, तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही गुरान सरीप काई बताता है कि नहीं है इबादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्ला इल्ला मुहम्मद रसूल अल्ला भलाया बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कल्मे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कल में कोई पढ़कर के हिंदु अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धरमात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईएं में जाकर के तो नहीं अन्भो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दें की गहरायों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई भुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के दौरा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी व्यक्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिद्धानत नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्द कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुनिया में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुँच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा सास्त्रों को हिंदू धर्मकरंदों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोध किया गया ये अंडा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संक्रा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पाँच बार इबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी इद बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धानतों का विरोध करना पहला अधर्म है कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुचाओं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है तुम कहने का ताथ पर जिस सर्फ एक है कि मैंने यह अन्भाव किया है कि यह एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग कुछते हैं कि आप मुसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं वो हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का क्या हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मुसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्द किया जिसके वजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने ही नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भाषा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिश्यो मुन्यों ने दिया और ये ही संदेश परमात्मा का भीजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद साहब ने इस पैगाम को दिया तो हम बहुत भाव क्यों करें यहाँ पर भारत का मुसल्मान एक बात बिल्कुल मैं अस्पष्ट बता रहा हूँ आप से अगर भारत का मुसल्मान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसल्मानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदुओं को जो सच्चे सनातन धर्मी हैं उनको मुसलमानों से प्रेम चाहिए उनको मुसलमानों से भेद नहीं चाहिए अगर कोई अच्छा हिंदू है सच्छा हिंदू अपने कहता है तो पहले तो सनातन धर्म को मानता हो अगर हिंदू की परिभाशा सनातन धर्म से हट करके कोई परिभाशा है तो ऐसे हिंदू धर्म को मैं तिलांजली देता हूँ हिंदू धर्म कुछ नहीं है पिर हिंदू धर्म वही है जो बेद को माने, पुरान को माने और सनातन को माने सनातन धर्म धर्म है और उस धर्म को न मान के अपनी एक नई ब्योस्था चलाना शुरू कर दे इसका मतलब यह है और नाम भगवान का ले एक बात और बता देता हूँ भगवान कोई आदमी की तरह नहीं है कि रोज रोज नियम बदलेगा रोज रोज नियम बदलना आदमियों का काम है हमारे पूर प्रधान मंत्री साथ मुझे दुख होता है कभी कभी है जबकी लोग यह न समझ बैठे कि मैं उनका विरोधी हूँ विरोधी नहीं हूँ लेकिन उनको खुद सनातन धर्म की परिभाशा नहीं आती है विदेश में जाकर के हिद्दु धर्म की गलत परिभाशा कर दिये और हमको सब को यह दुख हुआ कि किस स्कूल में जाके पढ़े है धर्म के बारे में बिना पढ़े होए धर्म के बारे में बोलना गलत है पहले धर्म को जान लेना चाहिए पिर धर्म के बारे में बोलोगे तो प्रेम भैलेगा शांती भैलेगी इंसानियत सारे चारो तरब चारो दिशाओं में इंसानियत का प्रकार्श होगा और मैं तो कहता हूँ कि अगर संक्राचार जोग सब मिलकर के इस बिचार में इस्थित हो जाएं कि सनातन धर्म वो धर्म है जो इसलाम से अलग नहीं इसलाम वो धर्म है जो सनातन से अलग नहीं जो भैद पैदा होता है या राजनीती में होता है साम, दाम, दंड, भैद या राजनीती में है धर्म में नहीं है धर्म में है एक और ब्रम दुती और नास्ति एक अमिव दुती और ब्रम ला इल्लाह इल्लाह ये धर्म कहता है ये धर्म की बात है इसलिए हम भगवान की आराधना करते हैं उपासना करते हैं परमात्मा एक है और परमात्मा बार बार नियम नहीं बदलता कि धर्ती पर इनसा बदलते जा रहे हैं तो परमात्माप्रा नियम बदलता चला जा रहा है एक बात याद रखिएगा जब से शुरुआत होई होगी और जब तक ये दुनिया रहेगी इश्वर का सिध्धांत एक था एक है एक ही रहेगा मानने वाले आपस में भेद पैदा करें तो इसमें उसका कोई दोक्ष नहीं है दोस्त उन लोगों का है जो लोग भेद पैदा करके परतिष्ठा पाँचाईते हैं खास करके इतना जान लिए धर्म भेद को मिटाता है और राजनीती भेद को बढ़ाती है राजनीती का अस्तर केवल राष्ट की ब्योस् दर्म पूरे विश्व के लिए राजनीती से केवल आप देश का हिद कर सकते हैं लेकिर अगर विश्व का हिद करना चाहते हैं तो धर्म क्या आउशकता है और वो धर्म कुरान में असपश्ट रूप से अच्छी तरह से समझाया गया है बताया गया है हमें हिंदी की कुरा चाहिए मैं तो मुसल्मानों से एक जरूर बात करूंगा कि आप लोग एक चीज़ का ध्यान दें आप के पलोस में जिस भी भार्षा को जानने वाला व्यक्ति रहता हो जिस भी भार्षा को कोशिस कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित्र गंथ को उसको उसकी भासा में पह इतने प्रीमियों कि बीच में संक्राचाज को पहुंचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी शंकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईए आप लोग भी संकोच छोड़िए हम जानते हैं कभी-कभी संकोच में कभी-कभी इस देश के कुश जो फिरका पर प्रश्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिलने ही पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गला भी मिलाएंगे जरुष पड़ गई तो आप लोग रास्ता नहीं है संक्रा चाज जानते हैं इस्राम बर्बादी का रास्ता नहीं है संक्रा चाज को पता है कि जो बेद में लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं चुटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मान दो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं रख दू जो अपने उकहिते वो भी जान लें यह तो मुसल्मानों से भाजोकर ना बंद कर दें और हमारी तरह सबसे प्रेम करें है कर मेरी सकते ऑफनेया मैं अपर्चित्ता जानता नहीं था मैं मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धनवाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूंगा कि परमात्मा उनको शक्ति दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब्ब बड़ी सभाओं में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम में आते रहेंगे ओम शांती ही शांती ही शांती ही शांती ही